दुनिया की हर परेशानी आपकी हिम्मत के आगे घुटने टेक देगी, अगर आप में हौसला है। इसी विचार के साथ मैं प्रिया आप सभी का स्वागत करती हूँ आज के करंट अफेयर के क्लास में। वीडियो शुरू करने से पहले से लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब। शुरू करते हैं हमारे प्रीवियस डे के क्वेश्चन से। हमारा क्वेश्चन था, what is India's ranking in the global home price index released by Knight Frank for the first quarter of 2021? Knight Frank द्वारा 2021 की पहली तिमाही के लिए जारी ग्लोबल होम प्राइस इंडेक्स में भारत की रैंकिंग क्या है? हमारे ऑप्शन है fifty fifth, forty third, twenty first, sixty one. तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन ए फिफ्टी फिफ्थ। पहली तिमाही के लिए भारत वैश्विक घरेलू मूल्य सूचकांक में पचपनवें स्थान पर था। जनवरी से मार्च 2021 जो 2020 में अपनी जो पहली रैंक तैंतालीसवीं से 12 स्पॉट कम है। Global home price index London स्थित नाइट फ्रैंक द्वारा तैयार किया गया है, जो छप्पन देशों में आवास की कीमतों पर नज़र रखता है। रैंकिंग में तुर्की जो है वो शीर्ष पर था। अगला क्वेश्चन देखते हैं। India aim to restore how much of degraded land by 2030 as per PM Narendra Modi? PM Narendra Modi के अनुसार भारत का लक्ष्य 2030 तक कितनी खराब हुई भूमि को बहाल करना है? हमारे ऑप्शन है 26 million hectares, 14 million hectares, 20 million hectares, 17 million hectares. तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन ए 26 मिलियन हेक्टेयर। भारत भूमि स्थिरता की अपनी राष्ट्रीय प्रतिबद्धता को प्राप्त करने के लिए ट्रैक पर है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 14 जून 2021 को वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से संयुक्त राष्ट्र मरुस्थलीकरण, भूमि रक्षण, भूमि क्षरण और सूखे पर उच्च स्तरीय वार्ता में मुख्य भाषण देते हुए कहा। प्रधानमंत्री ने बताया कि भारत का लक्ष्य 2030 तक 26 मिलियन हेक्टेयर खराब भूमि को बहाल करना है, ताकि 2.5 से 3 बिलियन टन कार्बन डाइऑक्साइड के बराबर अतिरिक्त कार्बन सिंक प्राप्त किया जा सके। अगला क्वेश्चन देखते हैं। The world's first wooden satellite will be launched from which nation? दुनिया की पहली लकड़ी का उपग्रह किस देश से प्रक्षेपित किया जाएगा? हमारे ऑप्शन है यूएस, चाइना, इजराइल, न्यूजीलैंड। तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन डी न्यूजीलैंड। यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी ईएसए ने 2021 के अंत तक दुनिया के पहले लकड़ी के उपग्रह वीजा वुडसेट को पृथ्वी की कक्षा में रखने की योजना बनाई है। उपग्रह को रॉकेट लैब इलेक्ट्रॉन रॉकेट पर न्यूजीलैंड में माहिया प्रायद्वीप लॉन्च द्वारा कॉम्प्लेक्स में लॉन्च किया जाएगा। उपग्रह का मिशन अंतरिक्ष संरचनाओं में प्लाईवुड जैसी लकड़ी की सामग्री को प्रायोजिता का परीक्षण करना है। अत्यधिक अंतरिक्ष स्थिति जैसे गर्मी, ठंड, वैक्यूम और विकिरण में उजागर करना है कि ये वहाँ टिक सकती है या नहीं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। The Twitter has lost its safe harbour immunity in which nation? Twitter ने किस देश में अपनी सेफ हार्बर इम्यूनिटी खो दी है? हमारे ऑप्शन है इंडिया, यूएस, यूके, ऑस्ट्रेलिया। तो इसका सही ऑप्शन है option A India. Social media की दिग्गज कंपनी ट्विटर ने भारत सरकार के नए आईटी नियमों के अनुसार वैधानिक अधिकारियों की नियुक्ति में विफलता के कारण भारत में अपनी संरक्षित बंदरगाह प्रतिरक्षा खो दी है। इसका मतलब यह है कि ट्विटर को अब आईटी अधिनियम की धारा 79 के तहत संरक्षित नहीं किया जाएगा और इसके शीर्ष अधिकारी अब अपने मंच पर सभी सामग्री के लिए उत्तरदायी होंगे जो कि भड़काऊ माना जाता है या प्रकृति में गैरकानूनी माना जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Which state has decided to set up its own series of annual awards similar to Bharat Ratna? किस राज्य ने भारत रत्न के समान वार्षिक पुरस्कारों की अपनी श्रृंखला स्थापित करने का निर्णय लिया है? हमारे ऑप्शन है मध्य प्रदेश, असम, गुजरात, वेस्ट बंगाल। तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन बी असम। असम सरकार ने भारत रत्न और पद्म पुरस्कारों के समान वार्षिक पुरस्कारों की अपनी श्रृंखला स्थापित करने का निर्णय लिया है, जिसमें पुरस्कार विजेताओं के लिए विभिन्न लाभ शामिल है। अपने स्वयं के नागरिक पुरस्कार शुरू करने का निर्णय 8 जून 2021 को राज्य मंत्रिमंडल की बैठक में लिया गया था, जिसकी अध्यक्षता असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा शर्मा ने की थी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Which state government has decided to train 5000 youths as health assistant for possible third wave of COVID-19? किस राज्य सरकार ने कोविड 19 की संभावित तीसरी लहर के लिए 5000 युवाओं को स्वास्थ्य सहायक के रूप में प्रशिक्षित करने का निर्णय लिया है? हमारे ऑप्शन है उत्तर प्रदेश, केरल, दिल्ली, महाराष्ट्र। तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन सी दिल्ली। दिल्ली सरकार ने 16 जून 2021 को घोषणा की कोरोना वायरस की महामारी की तीसरी लहर की संभावना को देखते हुए 5000 युवाओं को चिकित्सा और पैरामेडिकल स्टाफ के लिए स्वास्थ्य सहायक के रूप में प्रशिक्षित किया जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Which vaccine is reportedly more effective against Delta COVID-19 variant? कथित तौर पर डेल्टा कोविड 19 वेरिएंट के खिलाफ कौन सा टीका अधिक प्रभावी है? तो हमारे ऑप्शन है कोवैक्सीन, फाइजर, स्पुतनिक वी, कोविशील्ड। तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन सी स्पुतनिक वी।
रूसी प्रत्यक्ष निवेश कोष आरडीआईएफ ने 15 जून दो 2021 को कहा कि इसकी रूसी स्पुतनिक वी कोविड 19 वैक्सीन अब तक की किसी भी अन्य वैक्सीन की तुलना में वायरस के डेल्टा संस्करण के खिलाफ अधिक कुशल है। डेल्टा संस्करण, जिसे पहली बार भारत में पहचाना गया था, को विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ द्वारा चिंता के चौथे संस्करण के रूप में सूचीबद्ध किया गया है। ऐसा माना जाता है कि भारत में घातक दूसरी लहर सहित कई देशों में कोविड नाइन्टीन संक्रमण का पुनरुत्थान हुआ है। चलिए देखते हैं अगले क्वेश्चन को, जो है World Elder Abuse Awareness Day is observed globally on which day every year? विश्व बुजुर्ग दुर्व्यवहार जागरूकता दिवस विश्व स्तर पर हर साल किस दिन मनाया जाता है? हमारे ऑप्शन है thirteenth June, fourteenth June, fifteenth June, sixteenth June. तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन सी फिफ्टींथ जून। विश्व बुजुर्ग दुर्व्यवहार जागरूकता दिवस हर साल 15 जून को विश्व स्तर पर मनाया जाता है। यह दिन दुर्व्यवहार और पीड़ित बुजुर्गों के लिए आवाज़ उठाने के लिए मनाया जाता है। चलिए देखते हैं हमारे आज के क्वेश्चन ऑफ द डे को, जो है name the first German architect to be awarded the Pritzker Prize has passed away recently. Pritzker पुरस्कार से सम्मानित होने वाले पहले जर्मन वास्तुकारक का नाम बताइए जिनका हाल ही में निधन हो गया है। हमारे ऑप्शन है Gunter Behnisch, Frei Otto, Albert Speer, Gottfried Böhm. तो इसमें से जो भी ऑप्शन आपको सही लग रहे हो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। और जिन्होंने प्रीवियस क्वेश्चन का आंसर सही दिया, वेल डन, कीप डूइंग, ऐसे ही आंसर देते रहिए। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर दें। Thank you.